के प्रतिनिधित्व में बीस संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व करते हैं। एंग्लो इंडियन समुदाय के दो सदस्य को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। तो वर्तमान में कितनी? वर्तमान में 545 सदस्य। दोस्तों ये हमारे पास Lakshmikant की बुक Bharat ki Rajvyavastha यानी पॉलिटी, और आज इस बुक के बारे में हम पढ़ेंगे संसद में। आपको तो पता ही होगा कि ये बुक यूपीएससी की कितनी फेवरेट है और हम इसे कई दिनों से फॉलो कर रहे हैं, तो सोचा कि इस टॉपिक को आपके साथ शेयर करते हैं। तो चलिए हम देखते हैं इस Lakshmikant की बुक से संसद के बारे में पढ़ते हैं, इसके महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में भी जानेंगे। तो यहाँ पर संसद केंद्र सरकार का विधायी अंग है, वेस्टमिंस्टर मॉडल भी कहते हैं। अपनाने के कारण भारतीय लोकतांत्रिक व्यवस्था में संसद का एक विशिष्ट व केंद्रीय स्थान रखती है। संविधान के पांचवें भाग में सेवेंटी नाइन अनुच्छेद में संसद का वर्णन मिलता है। सेवेंटी नाइन से एक सौ बाईस तक में जो संसद के गठन, संरचना, अवधि, अधिकारियों, प्रक्रिया, विशेष अधिकार व शक्तियों आदि के वर्णन में वर्णन किया गया है। जबकि जो संसद है, संसद का जो गठन है और संसद की चर्चा वह आर्टिकल 79 में है। संसद का गठन तो भारतीय संविधान के अनुसार भारत की संसद के तीन अंग हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। 1954 में राज्य परिषद एवं जनता सदन के स्थान पर क्या रखा गया था? लोकसभा एवं राज्यसभा शब्द अपनाया गया था। इसके बाद राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है, दूसरा चैम्बर बड़ों की सभा, जबकि लोकसभा को निचला सदन कहते हैं, पहला चैम्बर या चर्चित सभा। राज्यसभा में राज संघ, राज्य व संघ क्षेत्रों के प्रतिनिधि होते हैं, जबकि लोकसभा में संपूर्ण रूप से भारत के लोगों के प्रतिनिधि होते हैं, जिन्हें हम चुनकर भेजते हैं। इसके आगे हम देखते हैं तो हालांकि राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है और ना ही वह संसद में बैठता है, लेकिन राष्ट्रपति है वह संसद का अभिन्न अंग होता है। संसद के तीन अंग होते हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। ऐसा इसलिए है क्योंकि संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित कोई भी विधेयक होता है या विधि होती है, बनती है, तो उसमें राष्ट्रपति को स्वीकृति देनी होती है।
हस्ताक्षर करनी होती और
राष्ट्रपति संसद के कुछ चुनिंदा कार्य भी करता है, जैसे राष्ट्रपति दोनों सदनों का सत्र आहूत करता है, यानी सत्र को बुलाता है और समाप्त भी करता है। लोकसभा को विघटित कर सकता है। जब संसद का सत्र नहीं चल रहा हो तब अध्यादेश जारी कर सकता है और इसी के साथ साथ वह संयुक्त अधिवेशन ज्वाइंट सेशन भी बुला सकता है। ये राष्ट्रपति के कार्य हैं। इस मामले में भारतीय मामले में भारतीय संविधान अमेरिका के स्थान पर ब्रिटेन की पद्धति पर आधारित है।
इस संविधान।
ब्रिटेन की संसद ताज जो राजा एवं रानी की है, हाउस ऑफ लॉर्ड ऊपरी सदा ऊपरी सदन व हाउस ऑफ कॉमन्स निचला सदन। इसके बारे में हम अभी पूरी डिटेल से देखेंगे। इसके विपरीत अमेरिका का जो राष्ट्रपति है वह विधानमंडल का अपूर्ण अंग नहीं होता है। जैसे कि हमारे भारत में जो संसद है, संसद का अंग होता है तीन, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। वैसे ही अमेरिका में जो अंग्रेज अमेरिका के जो संसद का नाम है वो कांग्रेस नाम है अमेरिका की संसद का। तो वहाँ पर जो राष्ट्रपति होता है वह संसद का अभिन्न अंग नहीं होता है, भारत में होता है। तो यहाँ से हमें ये चीज़ें सीखने के लिए मिली हैं। तो कांग्रेस के अंत आती है ऊपरी सदन और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव आता है निचली सदन। ये कांग्रेस है अमेरिका की संसद। सरकार का संसदीय पद्धति में विधायी व कार्यकारी अंगों में परस्पर निर्भरता पर जोर दिया जाता है। अतः हमारे यहाँ संसद में राष्ट्रपति ब्रिटेन की संसद में ताज की तरह है। वहीं दूसरी तरह राष्ट्रपति पद्धति वाली सरकार में विधायी और कार्यकारी अंगों को अलग करने पर जोर दिया जाता है। इसलिए अमेरिका राष्ट्रपति कांग्रेस का गठक नहीं माना जाता है। जो अमेरिका की संसद होती है उसमें राष्ट्रपति अंग नहीं होता है संसद का, उसमें सिर्फ सीनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव दो सदन। यहाँ पर राज्यसभा की संरचना, राज्यसभा की संरचना के बारे में देखते हैं। राज्यसभा की अधिकतम कितनी सीटें हैं? 250 निर्धारित की गई हैं आने वाले समय के लिए। इनमें से 238 सदस्य राज्यों व संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होंगे। मतलब जनता के द्वारा वोट नहीं डालेंगे, जनता जिन्हें चुनेगी वो वोट डालेंगे। जबकि भारत जबकि 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत की जा किए जाते हैं। तो वर्तमान में अभी राज्यसभा में कितनी सीटें हैं? 245 245 वर्तमान में सीटें हैं, जिनमें से 225 सदस्य राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं और आठ संघ एवं राज्य क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। 12 सदस्य मनोनीत करता है राष्ट्रपति। तो यहाँ पर जो संघ राज्य क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं वह चौथी अनुसूची के अनुसार करते हैं, जिसमें कि चौथी अनुसूची में मेघालय, त्रिपुरा, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ये चार राज्य आते हैं जिनके अंतर्गत प्रतिनिधित्व करते हैं। संविधान की चौथी अनुसूची में राज्यसभा के लिए राज्यों व संघ राज्य क्षेत्रों में सीटों का आवंटन वर्णन किया गया है। राज्यों का प्रतिनिधित्व, तो राज्यसभा में राज्यों के प्रतिनिधित्व विधानसभा के निर्वाचित सदस्य करते हैं और यह चुनाव चुनाव अनुपातिक पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणी मत द्वारा होता है, जो यही पद्धति जो राष्ट्रपति के चुनाव में की जाती है। राज्यसभा के लिए राज्यों की सीटों का बंटवारा उनकी जनसंख्या के आधार पर किया जाता है, इसलिए इसलिए राज्य के प्रतिनिधियों की संख्या अलग अलग राज्यों में अलग अलग होती है। जैसे कि उदाहरण में उत्तर प्रदेश में जो राज्यसभा में सीटें हैं वह इकतीस हैं, जबकि त्रिपुरा में एक है, एक सदस्य है। अमेरिका में सीनेट में राज्यों का प्रतिनिधित्व बराबर होता है, इसमें कि जनसंख्या के आधार पर नहीं होता है। अर्थात अमेरिका में जनसंख्या के स्थान पर अमेरिका में जनसंख्या के स्थान पर राज्यों को सीनेट में समान प्रतिनिधित्व दिया गया है। अमेरिका में सीनेट में कुल सौ सीटें हैं, सौ में से प्रत्येक राज्य में दो सीटें प्राप्त हैं। तो हमारे यहाँ जनसंख्या के आधार पर जो सदस्य प्रतिनिधित्व चुने जाते हैं, जबकि जो अमेरिका में है वहाँ पर जैसे सौ सीटें हैं तो सौ सीटों में सभी को दो दो सीटें दी गई हैं। वहाँ पर राज्यों की जनसंख्या के आधार पर नहीं किया जाता है। संघ एवं राज्य क्षेत्र का प्रतिनिधित्व राज्यसभा में संघ राज्य क्षेत्र का प्रत्येक प्रतिनिधि इस कार्य के लिए निर्मित एक निर्वाचक मंडल द्वारा चुना जाता है। यह चुनाव भी अनुपातिक पद्धति के अनुसार एकल संक्रमण मत द्वारा किया जाता है। नौ संघ राज्य क्षेत्रों में सिर्फ तीन, दिल्ली, पौंडीचेरी और जम्मू कश्मीर के प्रतिनिधि राज्यसभा में अन्य छह संघ शामिल प्रदेशों की जनसंख्या तुलनात्मक रूप से काफ़ी कम होने के कारण राज्यसभा में उन्हें अलग प्रतिनिधित्व नहीं है। इसके बाद नामित या निर्देशित सदस्य जो राष्ट्रपति मनोनीत करता है बारह सदस्यों को, तो राष्ट्रपति राज्यसभा में बारह सदस्यों को नामित या निर्देशित करता है, जिनमें कला, साहित्य, विज्ञान और समाज सेवा विषयों के संबंध में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव हो। ऐसे व्यक्तियों को नामांकित करने के पीछे उद्देश्य है कि नामी या प्रसिद्ध व्यक्ति बिना चुनाव के राज्यसभा में जा सके। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि अमेरिका सीनेट में कोई नामित सदस्य नहीं होता है, जबकि भारत की संसद में राज्यसभा में बारह मनोनीत सदस्य करता है राष्ट्रपति और दो लोकसभा में मनोनीत होते हैं। अब हम देखते हैं लोक लोकसभा की संरचना के बारे में। लोकसभा में अधिकतम कितनी सीटें हैं? पाँच सौ बावन निर्धारित की गई हैं आने वाले समय के लिए। इनमें से 530 राज्यों के प्रतिनिधित्व में 20 संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व करते हैं। एंग्लो इंडियन समुदाय के दो सदस्य को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। तो वर्तमान में कितनी? वर्तमान में 545 सदस्य, इनमें से 524 सदस्य राज्यों से हैं और 19 सदस्य हैं जो संघ राज्य क्षेत्रों से हैं। दो सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं, जिन्हें हम एंग्लो इंडियन के नाम से जानते हैं। राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व लोकसभा में राज्यों के प्रतिनिधि राज्यों के विभिन्न निर्वाचन क्षेत्रों के लोगों द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं। जो लोकसभा में जो सदस्य है उनका प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है, जिसमें कि हम जनता वहाँ पर वोट जाकर करती है। भारत के हर नागरिक को जिसकी उम्र 18 वर्ष से अधिक है, जिसे संविधान विधि के उपबंधों के मुताबिक अयोग्य नहीं ठहराया गया और मत देने का अधिकार इकसठवें संविधान संशोधन 1988 द्वारा मत देने की आयु को 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है। तो ये आपको याद रखना है कि इकसठवें संविधान संशोधन के अनुसार जो मत देने की आयु है 21 से घटाकर 18 कर दी गई है। रा, संघ राज्य क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व संविधान ने संसद को को संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व को चुनने की विधि के निर्धारण का अधिकार दिया है। इसी के तहत संसद ने संघ राज्य क्षेत्र अधिनियम उन्नीस सौ पैंसठ बनाया, जिसके तहत संघ राज्य क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचन के तहत लोकसभा के सदस्य चुने जाते हैं। तो लोकसभा के सदस्य किस तरीके से चुने जाते हैं? तो प्रत्यक्ष निर्वाचन, जिनमें कि जनता खुद जाकर वोट डालती है। यहाँ पर देखते हैं नामित, जिनमें राष्ट्रपति दो लोगों को मनोनीत करता है। अगर लोकसभा में पर्याप्त प्रतिनिधित्व न हो तो राष्ट्रपति इस समुदाय के लोगों को नामित या उनका नाम निर्देशित कर सकता है। शुरुआत में यह उपबंध 1960 तक के लिए था, लेकिन नाइन्टी फाइव में संविधान संशोधन अधिनियम 2009 में इस उपबंध को 2020 तक के लिए बढ़ा दिया गया था।
हमने
जिन जिन चीज़ों के बारे में पढ़ा है उसके बारे में जितनी भी चीज़ें पढ़ी है वहाँ पर हमने नोट की हैं कि पहला इसमें है कि संविधान के पाँचवें भाग में अनुच्छेद 79 में संसद की चर्चा है। संसद के कितने अंग होते हैं? तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा प्लस राष्ट्रपति। और 1954 में राज्य परिषद एवं जनता सदन के स्थान पर क्या आया था?
सभा और राज्यसभा राज्यसभा
लोकसभा के बारे में देखते हैं तो लोक राज्यसभा यहाँ पर है, लोकसभा। लोकसभा को पहला चैम्बर या या निचला सदन भी कहते हैं और राज्यसभा को उच्च सदन या दूसरा चैम्बर भी कहते हैं। ये अभी हमने m Lakshmikant से पढ़ा। इसमें कि 524 सदस्य राज्यों से राज्यों से प्रतिनिधित्व करते हैं लोकसभा में और 19 सदस्य संघ एवं राज्य क्षेत्र से दो सदस्य मनोनीत होते हैं। तो टोटल यहाँ पर 545 सदस्य हो जाएँगे। ये लोकसभा में सदस्य उनका चुनाव प्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा किया जाता है और इसमें इकसठवें संविधान संशोधन 1988 में मत देने की मत देने की जो उम्र है 21 से घटाकर 18 कर दी गई। हम देखें तो राज्यसभा में 225 सदस्य हैं, राज्य का प्रतिनिधित्व करते हैं। आठ सदस्य संघ राज्य क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिसका विवरण चौथी अनुसूची में है और 12 सदस्य को मनोनीत करते हैं राष्ट्रपति और इनके सदस्यों का अप्रत्यक्ष चुनाव होता है, जैसे कि यूपी में इकतीस सीटें।
ये हमने हैं।
लोकसभा और राज्यसभा देखी इसी के अनुसार m Lakshmikant के अनुसार। अब यहाँ पर हमने यह भी पढ़ा था कि राष्ट्रपति के कार्य, राष्ट्रपति के कार्य भी यहाँ पर हमने पढ़ा था उसमें। तो यहाँ पर दोनों सदनों के सत्र को आहुत एवं सत्रावसान करता है, यानी कि सदनों को बुलाता है और सत्र को बुलाता है और सत्र को समाप्त भी करता है। यह राष्ट्रपति का कार्य है। लोकसभा को भंग भी कर सकता है राष्ट्रपति, अध्यादेश भी जारी कर सकता है राष्ट्रपति और संयुक्त अधिवेशन यानी ज्वाइंट सेशन भी बुलाते हैं राष्ट्रपति। तो ये राष्ट्रपति का कार्य हमने पढ़ा था तो हमने Lakshmikant में अभी पढ़ा था कि यूके की संसद, ब्रिटेन की संसद और अमेरिका की संसद के बारे में। तो ब्रिटेन की संसद के बारे में देखते हैं। ब्रिटेन की संसद है लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा को कहा जाता है हाउस ऑफ कॉमन्स, राज्यसभा को कहा जाता है हाउस ऑफ लॉर्ड। राज्यसभा को ऊपरी सदन कहते हैं और लोकसभा को निचला सदन। तो यहाँ पर जैसे हमारे यहाँ लोकसभा को लोकसभा कहा जाता है, वहाँ तो ब्रिटेन में लोकसभा को हाउस ऑफ कॉमन्स, राज्यसभा को हाउस ऑफ लॉर्ड। और यही हम यदि यूएसए का देखें, अमेरिका की देखें तो अमेरिका की संसद में जो आती है संसद को कहा जाता है कांग्रेस। कांग्रेस संसद को कहा जाता है। इसमें कि राज्यसभा को कहा जाता है सीनेट और लोकसभा को कहा जाता है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव। तो यहाँ पर लोकसभा को निचला सदन और राज्यसभा को ऊपरी सदन कहा जाता है। तो ये हमने देखा था संसद के बारे में हमने पढ़ा, जिसमें कि Lakshmikant बुक है और ये यूपीएससी की बहुत ही फेवरेट बुक है। तो यदि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। तब तक के लिए मिलते हैं हम अगले नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.